बॉलिवुड टो हॉलिवुड रोड चड़ी आक्टर्स प्रियंका चोपडा जोनस हर वक्त किसी न किसी वज़े से चर्चा में रहती हैं अब चाहे बात उनकी हो या फिर उनके सूपर फेमस पती और पॉपिलर अमेरिकन सिंगर और आक्टर निक जोनस की हो बता दें जब से उनकी शादी बॉलिवुड आक्टर्स प्रियंका चोपडा से हुई है तब ही से इंडियन फान्स ने उन्हें जीजू कहना शुरू कर दिया अब आलम ये है कि निक जोनस सभी इंडियन फान्स के नाशनल जीजू बन चुके हैं अब हाली में एक इंटर्व्यू में निक जोनस ने इस बारे में बात की और बताया कि फैंस उन्हें नाशनल जीजू क्यों बोलते हैं और ये सुनकर उन्हें कैसा फील होता है बताते निक जोनस ने जिमी फैलकन के दे टुनाइट शो में कहा कि जब उन्होंने प्रियंका चोपड़ा से शादी की तो तभी से उन्हें नाशनल जीजू हाश्टाग मिल गया निक ने प्रियंका से 1 दिसंबर 2018 को शादी की थी और उनकी एक बेटी भी है निक जोनस ने नाशनल जीजू के हाश्टाग पर कहा कि जैसा कि आप जानते हैं मेरी शादी प्रियंका से हुई है जब हमारी शादी हुई तो ये हाश्टाग शुरू हो गया मैं नाशनल जीजू था, जीजू का मतलब है बड़ी बहन का पती, इसलिए मैं इंडिया का बड़ा भाई बन चुका हूँ, शो के होस ने भारत में जोनस ब्रदर्स के कॉंसर्ट की एक क्लिप भी चलाई थी जिसमें जो जोनस और केविन जोनस ने उनका इंट्रोडक्शन ज कभी प्रियंका के साथ इंडिया के दर्शन करने और अपनी सासुमा से मिलने आ चुके हैं, और उन्हें यहां के लोगों से बहुत ज्यादा अटाच्मेंट है, यहां के लोग उन्हें बेहत पसंद है, इंडिया से मिलने वाला प्यार निक जोनस को बहुत पसंद है, जैसा पर मनाती हीया फform पर इंटिया वापिस अकर कि मतादें हाली में निक जोननस प्रियंका चोपडना मुकेश अंबानी के बेचे अनंत की शादी में स्परानेय शादी में कंपड़ ने कुछ चिकनी चमैली पर जो ठुमके लगायते हैं पीली साडी वे हमारी देसी गर्ल के ठुमके का वीडियो जो है इतना वाइरल हुआ था कि बतब आलम यह है कि प्रियंका शोपडा जिस सुवक्त इंडिया आती है उस सुवक्त इंडिया की अंटेटेनमेंट न्यूस जो होती है व कि उन्होंने अनन्तंबानी और रादिका मर्चन की शादी में किया था इसके अलाबा बता दे प्रियंका चोपडा जो है कई इंडियन फिल्म भी करती रहती है भराल आपको कैसे लगी हमारी एक खबर हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं एंटर्टेंडमेंट से जोड़ी है ऐसे ही और खबरों के देखते रहें न्यूस नेशन डिजिटल